तो गाइज यहाँ पे वक्त हो गया है tech news का, तो चलिए जल्दी इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले न्यूज रिलायंस जियो की तरफ से निकल कर आ रही है। तो रिलायंस जियो का कहना यह है कि उनका जो जियो का air fiber है उसको बहुत ज्यादा यहाँ पे लोगों की तरफ से इंटरेस्ट मिल रहा है, यानी कि यहाँ पे जो jio fiber सर्विसेज है उसको जितने सारे लोग यहाँ पे लगाना नहीं चाह रहे थे उससे ज्यादा यहाँ पे जियो का जो air fiber है उसको लगाना चाह रहे हैं। एंड यहाँ पे तीस गुना ज्यादा यहाँ पे इनको जो है वो डेली बेसिस पे यहाँ पे रिक्वेस्ट मिल रहे हैं, यहाँ पे जो है वो ऑर्डर्स वगैरह मिल रहे हैं jio air fiber के, जितना jio fiber के टाइम पे भी ये चीज़ नहीं था, ठीक है। Because इसका कारण भी है कि यहाँ पे जियो के air fiber में कोई भी तार वगैरह नहीं लगता है, सिंपल सा वहाँ पे फाइव जी की सिम होती है, इनबिल्ट सिम होती है, जो कि आपको जहाँ भी नेटवर्क हुआ फाइव जी का वहाँ पे वो चीज़ चल जाएगा, ठीक है। तो इसी वजह से ये लोग जो है, एंड इसका एक और कारण है जो कि यहाँ पे जियो वालों ने ये बताया कि ये लोग जो बंडल में ओटीटी सब्सक्रिप्शन वगैरह दे रहे हैं, चैनल्स वगैरह दे रहे हैं, जिसके कारण से यहाँ पे लोगों का डिमांड जो है बढ़ गया है jio air fiber के लिए, ठीक है। एंड यहाँ पे ऑलरेडी jio air fiber को बहुत ज़्यादा मतलब एक्सपेंड कर दिया गया है पहले से, यानी कि अब से बहुत ज़्यादा और जगह पे आपको jio air fiber मिलेगा। तो ये जो न्यूज़ है वो जियो की तरफ से है। एंड यहाँ पे एक और चीज़ बताना चाहूँगा कि अभी जियो जो फाइबर सर्विसेज है उस पर ज़्यादा फोकस नहीं किया जा रहा है, मतलब मतलब हाँ वो ऐसा मतलब ये नहीं है कि वो आपको नहीं मिलेगा, मिलेगा, बट ज़्यादा फोकस यहाँ पे लोग air fiber पे करने वाले हैं, उसके नेटवर्क को और थोड़ा स्ट्रॉन्ग वगैरह करेंगे ताकि लोग जो है वो jio air fiber को ही यहाँ पे जो है लगवाएं, उसका ही डिमांड को और ज़्यादा यहाँ पे बढ़ाया जाए एंड उसको सप्लाई को भी बढ़ाया जाए, ठीक है। तो ये चीज़ है। गाइज अगली न्यूज़ यहाँ पे व्हाट्सएप की तरफ से आ रही है। तो व्हाट्सएप में एक न्यू फीचर जो है वो रोल आउट होने जा रहा है, जहां पे अब से आप फाइल्स वगैरह भी शेयर कर पाओगे। नियर बाई फाइल शेयरिंग जो ऑप्शन आपको मिलता है ना कि आप किसी को भी फाइल्स वगैरह शेयर कर सकते हो अपने फ़ोन से दूसरे के फ़ोन में, जैसे कि गूगल का फाइल्स आता था पहले, जेंटर आता था, तो इस तरह के जो एप्लीकेशन होते थे जिससे हम लोग यहाँ पे शेयर करते थे फाइल वगैरह, तो वही चीज़ आप व्हाट्सएप के थ्रू भी कर सकते हो। ये फीचर बहुत जल्दी यहाँ पे रोल आउट होने जा रहा है एंड उसके बाद से आपको किसी भी थर्ड पार्टी एप्लीकेशन की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आप व्हाट्सएप से ही ये चीज़ कर पाओगे, ठीक है। तो ये काफ़ी अच्छी बात है, व्हाट्सएप से आपका पेमेंट भी हो जाता है, मैसेज वगैरह भी सेंड कर देते हो और फाइल वगैरह भी शेयर हो जाएगा, तो एक और नया चीज़ आ जाएगा। अब मेरे को लगता है ये बहुत जल्दी व्हाट्सएप में आपको रील्स भी हो सकता है देखने को मिल जाए, जस्ट किडिंग गाइस, बट ऐसा हो सकता है। अगली न्यूज़ यहाँ पे आ रही है बीएसएनएल की तरफ से। तो बीएसएनएल के जो एम्प्लॉयज़ यूनियन है उन्होंने जो टेलीकॉम मिनिस्टर अश्विनी वैष्णव है उनको ये चीज़ एक लेटर लिखा है कि हमारा जो BSNL 4g का रोल आउट वाला काम है वो अभी बहुत स्लो हो गया है, because यहाँ पे जो टीसीएस है यानी कि टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज जिसके थ्रू यहाँ पे सारा काम वगैरह हो रहा है, वो लोग अभी इसको बहुत डिले कर रहे हैं, बहुत कुछ प्रॉब्लम्स वगैरह आ गए जिसके कारण से यहाँ पे बहुत डिले काम हो रहा है। तो 4G अभी तक पूरी तरह से रोल आउट भी नहीं हुआ है बीएसएनएल में। तो यहाँ पे ये चीज़ मेरे को जानकर अच्छा लगा कि बीएसएनएल का जो यूनियन है वो इसमें थोड़ा सा एक्टिव है कि वो लोग चाहते हैं कि काम जल्दी से हो, because इससे पहले ये चीज़ मेरे को ऐसा देखने को नहीं मिला है कि बीएसएनएल के लोग ऐसा कुछ करना भी चाहते हैं काम वगैरह। एंड ज़्यादातर तो मेरे को यही न्यूज़ वगैरह देखने को मिलता है कि कभी हड़ताल पे वो लोग चढ़ गए, कभी स्ट्राइक कर दिए, ये वो वगैरह वगैरह। मतलब काम को लेकर उतने सीरियस नहीं होते हैं गवर्नमेंट जो भी ऑर्गेनाइजेशन वगैरह है, पैसे को लेकर कुछ ज़्यादा ही सीरियस होते हैं। तो हाँ ये चीज़ है, बट अभी ये चीज़ देख कर मेरे को काफ़ी अच्छा लग रहा है कि ये लोग थोड़ा सा मतलब सीरियस हैं, because already BSNL बहुत पीछे चल रहा है, 5G का ज़माना में ये लोग 4G roll out नहीं कर पा रहे हैं, तो भाई अब क्या ही कहा जा सकता है। इसके बाद अगली न्यूज़ यहाँ पे आ रही है मेरी तरफ से, यानी कि the technologist की तरफ से। यहाँ पे मैंने चार वीडियोस बनाए हैं जियो के एयर फाइबर के ऊपर, because बहुत सारे लोगों ने कमेंट में किया था कि भाई इसके ऊपर वीडियो बनाओ तो उसके ऊपर वीडियो बनाओ, तो इसी कारण से मैंने जो है वो चार टॉपिक्स के ऊपर वीडियो बनाया। अब कौन कौन से टॉपिक्स है चलिए मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले यहाँ पे jio air fiber के कॉलिंग के ऊपर, तो कॉलिंग के ऊपर काफ़ी सारे लोग बोल रहे थे कि हमारा कॉलिंग नहीं हो रहा है, कब से कॉलिंग होगा, कैसे होगा, तो उसके बारे में बताओ, तो उसके बारे में मैं वीडियो बना दिया है। इसके बाद एक बंदे ने मेरे से पूछा था कि jio air fiber का कनेक्शन हम खुद से कैसे कर सकते हैं, खुद से सेटअप वगैरह कर सकते हैं क्या, तो इसके ऊपर भी मैंने एक वीडियो बनाया है, जो कि इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उसको भी देख सकते हो। इसके बाद एक प्रॉब्लम था काफ़ी सारे लोगों का कि जियो का एयर फाइबर Portable नहीं है, उसका मतलब उसको कहीं ले नहीं जा सकते, वो भी प्रॉब्लम मैंने यहाँ पे सॉल्व कर दिया है, उसका भी वीडियो है, उसका भी लिंक दे दूंगा, उसको भी चेकआउट कर लेना। एंड यहाँ पे jio air fiber के कभी कभी इंटरनेट का प्रॉब्लम होता है, तो उसके ऊपर भी मैंने एक वीडियो बनाया था। तो ये टोटल मैंने चार वीडियोस बनाई हैं, जिनका लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो जाके आप लोग एक बार चेकआउट कर लेना अगर jio air fiber के आप कस्टमर हो तो। इसके बाद आपको एक चीज़ पता होगा कि 5G तो रोल आउट हो गया है, चाहे वो एयरटेल का हो चाहे जियो का हो, 5G roll out हो गया, बट हर जगह में आपको स्पीड उतनी अच्छी नहीं मिलती है, नेटवर्क्स उतने अच्छे नहीं मिलते हैं, जिस कारण से काफ़ी सारे लोगों को प्रॉब्लम होता है। तो यहाँ पे एयरटेल ने क्या किया है कि जो अयोध्या में राम मंदिर हमारा बना है, तो वहाँ पे नेटवर्क को काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग कर दिया गया है, मतलब गली गली कोने कोने में आपको 5G जो है वो काफ़ी अच्छा देखने को मिलेगा। एंड वो 22 जनवरी को ही किया था, बट अभी से ऐसा नहीं है कि सिर्फ एक ही दिन चलेगा, अभी से वहाँ पे हमेशा के लिए आपको 5G जो है काफ़ी अच्छा आपको स्पीड देखने को मिलेगा, because काफ़ी वहाँ पे वर्क किया गया है, जिस कारण से आपको स्पीड वगैरह काफ़ी अच्छी मिलेगी। तो वहाँ पर रहते हो तो वो स्पीड वगैरह काफ़ी अच्छी मिलेगी। मैं बस यही कहना चाहता हूँ कि हमारे एरिया में भी थोड़ा सा ध्यान दिया जाए ताकि वहाँ पर भी स्पीड थोड़ी सी अच्छी हो पाए, ठीक है, बाकी और कुछ नहीं। बाकी बात करें यहाँ पे Deal of the day की, तो अगर शादी में, पार्टीज वगैरह में अगर आप यहाँ पे नोट उड़ाना चाहते हो और चाहते हो कि इस तरह का Money Gun खरीदो एंड इसको किस तरह से ऑपरेट करना है, किस तरह से यूज़ करना है, इसके बारे में मैंने एक यहाँ पे डेडिकेटेड वीडियो बनाई है, शॉर्ट वीडियो बनाई है शॉर्ट्स में। तो अगर आप चाहते हो तो मैं इसका भी लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, अगर आप इसको परचेस करना चाहते हो तो। बट उससे पहले आप उस शॉर्ट वीडियो को जरूर से देख लेना, उसमें मैंने आपको अच्छे से बताया कि इसको यूज़ वगैरह कैसे करना है, ठीक है। एंड बस अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर से कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।